तो श्रूम्ने रहीम, आप लोग पढ़ रहे हो, it is unable to evolve carbon dioxide with carbonates or bicarbonate carbonate और bicarbonate से जो strong acid होते है न वो carbon dioxide gas evolve कराते हैं लेकर यह नहीं कराता इसका मतर यह strong नहीं है number two it doesn't turn litmus paper red acid को litmus paper red करना चाहिए लेकर strong acid करते हैं यह तो weak acid है litmus paper का color red नहीं करेगा carbon dioxide gas carbonate और bicarbonate में से evolve नहीं कराएगा लेकिन basis को neutralize कर देगा और इसका जो ironization constant या dissociation constant of acid होते है that is 1.3 10 raise की power minus 10 it means it is acid is acidic and it is acidic due to formation of fan oxide iron मत्बब यह अपना proton दे देते हैं जब यह अपना proton दे देगा ना इसका proton चला जाएगा तो यह बज़ेगा जो बताब fan oxide iron और fan oxide iron is stable इसका मत्ब है यह अच्छा है सरे strong नहीं अच्छा है और चुकि अच्छा है सरे तो fan oxide iron stable हो जाते stable कैसे होते है it is stabilized by resonance and resonance is different pairing scheme between valence electron of an atom तो आप देखिए इसका क्या मत्तब जब यह hydrogen जाएगा तो यह electron oxygen को मिल जाएगा इसके पास अपने भी दो log weight बढ़े होई तो यह इधर double bond बनाना चाहेगा और अपना electron बेंजीन को दे देगा तो यह अपना electron benzene को दे देता है benzene activate हो जाती है और जब benzene activate होती है उसकी reactivity बढ़ जाती है और आने वाला ग्रूप आर्थो और पैरा पोजिशन पर substitute होते है तो आर्थो और पैरा पर बनते हैं जहां पर electron की density बढ़ चुकी होती है देख लीजिए हम कैसे बढ़ती है यह जब इदर बॉर्ड बनाएगा तो इसका electron ring के अंदर आजाएगा कैसे आएगा जैसे यह double bond बनाएगा ना इसको double bond बनाएगा इस carbon के 4 बॉर्ड है जब यह double bond बनाएगा इसके 5 बॉर्ड हो जाएगे यह अपना इल्योड बॉर्ड फिक्राइगा और इस arrow का मतब है कि जब यह डबरंड बनेगा, तो यह बॉर्ट यहाशिट रोड देगा, उज़ यह और अक्सियर ने दिया है, वो यहाँ है, लेक्टरॉन टैंसिटर बढ़ जाएगी आर्थो पॉजिशन पर लेकिंग इसके बॉर्ड तीरे तो इस अहरो को मतलब है, यह चार बॉर्ड बने जारे, विदी दुबारा से भी बॉन बनेगा चारबान बने गारी चारबन बनेगे इसके पास उलेगे तो अपना यह उदा और तोड़ देगा और ओपनेकर आया था और और जिए न में पिर आपको सब और इसके थ्री बॉर्ड है तो इस एलो को मतलब यह चार बॉर्ड बनने जा रहे हैं यसी चार बनेगे यह डबर बॉर्ड सिंगल बॉर्ड बनेगा और यह सिल्सला चलता रहेगा आईसे और इसकी पियज़ तो इसकी पियज़ तू थ्री तक भी होती है और फिनोल इसकी प्यज़ नॉर्मल इसकी प्यज़ नॉर्मली 6 to 7 होती है और अल्कूल इनकी pH 7 to 8 होती है तो सबसे अच्छा एसर कार्बॉक्सली के सरे अगर कार्बॉक्सली के सरे अपना प्रोटान दे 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 अगर ये प्रोटान दे दे तो चार्च ओ नेगटिब जा जाएगा और ये खुदका ब्रेजो लेट कराएगा कैसे ये सिंगल बॉड डबल बन जाएगा और डबल सिंगल बन जाएगा ये नेगडिव चार्च जाँ गया फिर ये सिंगल डबल बन जाएगा और डबल सिंगल बन जाएगा इसकंदर रेजोनेंस होती रहेगी मतलब प्रोटान देने के बाद भी यह कुछ को स्टेबलाइज कर लें MDCAT 2017 में इसके रिलेटेट कोचन आया हुए The acidity of inol is due to No.1, Nature of benzene? नहीं Nature of benzene से कोई acidity प्रडूज नहीं होती Bita, Double bond in benzene नहीं Double bond की वज़ा से acidity प्रडूज नहीं होती अगर बेन काब हो जाए जुस्त जूब काम्याब हो जाए अक्स पढ़ जाए जो तेरे चेहरे पर आफताब हो जाए